StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable.
Hello and welcome to StudyIQ IAS. StudyIQ IAS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त, host, educator, mentor Sanghi sir, और हम इस पर्टिकुलर सीरीज में Ramesh Singh की किताब कवर कर रहे हैं। लेक्चर वाइज कवरेज में we have already completed six chapters, छह चैप्टर्स हम कवर कर चुके हैं और अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Inflation. Inflation और उसका इंपैक्ट बिजनेस साइकिल पर क्या होगा। This is an extremely lengthy chapter, a very very important chapter, बहुत जरूरी चैप्टर है और क्वेश्चंस इस चैप्टर से एक्सपेक्टेड रहते हैं। तो इस चीज का लुत्फ उठाएं, ध्यान से Inflation के कॉन्सेप्ट्स को पढ़ें। हम study IQ IAS पे well structured comprehensive courses IAS examination की तैयारी के आप तक लेकर आते हैं। ये सारे कोर्सेज study IQ IAS की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं। तो यदि आप 2024 या 2025 के एस्पिरेंट्स हैं तो आप हमारे कोर्सेज को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इनमें आपको वो सारी चीजें और कई एडिशनल कंपोनेंट्स भी मिलेंगे जो कि IAS एग्जाम के लिए जरूरी होते हैं, जैसे 1000 plus hours of live teaching, उसके साथ साथ live doubt clearing sessions, prelims की test series which is objective और answer writing practice for mains, और जब क्लासेस खत्म हो जाती हैं उसके बाद गाइडेंस के लिए आपको मेंटर्स की सुविधा अवेलेबल है और उसी के साथ साथ आपको ज्ञानवाणी सेशंस, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट के सेक्शंस, सेशंस भी अवेलेबल हैं। तो ये सारे फीचर्स आप तक लेकर आ रहा है study iq आप लोगों के घर तक, और हम सारे एडुकेटर्स इस चीज पे खूब मेहनत करते हैं कि आपका एग्जाम जो है वो निकल सके। Everything is available at a highly discounted price और एक बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस जो कि सिर्फ और सिर्फ 19,000 रुपीस है, ओनली 19,000 रुपीस अगर आप मेरा कोड यूज करें। तो कोर्स आप कोई भी सब्सक्राइब करें study IQ IAS की वेबसाइट पर, आपको ये प्राइस मिलेगा या आपको एक डिस्काउंटेड प्राइस मिलेगा। You can use my code that is Sanghi live. Sanghi live code पर आप मैक्सिमम डिस्काउंट जो है वो पा पाएंगे। और ये जो पीडीएफ्स मैं यहाँ पे दिखा रहा हूं, ये सारे पीडीएफ्स डाउनलोडेबल हैं मेरे टेलीग्राम हैंडल से, आयुष सांघीज IAS अकेडमी। इस पे जरूर जुड़े, सारे पीडीएफ्स यहां पर उपलब्ध हैं। तो आइए Inflation के बारे में जानते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या चीजें हम कवर करने वाले हैं lecture wise, first, second, third, fourth, इन सारे लेक्चर्स में। तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टॉपिक्स या कंटेंट्स अगर आप देख सकते हैं, ये सारे कंटेंट्स हैं। हम इन कंटेंट्स को एक-एक करके जो है वो कवर करेंगे। First we are starting with understanding कि Inflation का ग्राफ किस तरीके से समझा जाता है। How do we understand the graph of inflation? आप ये देख सकते हैं Inflation का ग्राफ, Inflation किस तरीके से मेजर करा जाता है और रेट Inflation का क्या रहा है।
तो Inflation जो है यहां पर आप देखें तो ये जो ऑरेंज लाइन आपको दिख रही है, ये inflation as high as more than आप बोल सकते हैं 8% था, which was in terms of percentage, और ईयर ऑन ईयर जो है 14% से ऊपर Inflation की ग्रोथ हो रही थी। मतलब पिछले साल के कंपैरिजन में इस साल Inflation 14% ज्यादा था, फिर 10% ज्यादा था। तो इस तरीके से आप Inflation देख रहे हैं, एक टाइम पे साढ़े आठ परसेंट पहुंच गया था, उसके बाद जो है वो कंट्रोल होके तकरीबन पांच परसेंट के आसपास आया और फिर पांच परसेंट से नीचे आया, रफली साढ़े चार परसेंट पे आया और इस पे होवर करता रहा। ये जो आप Inflation का ग्राफ देख रहे हैं, it kept on hovering, came down to as low as close to one percent in 2018। सोचिए, हमने ये जमाना भी देखा है कि Inflation रेट वन परसेंट पे आ गया, ये भी चीज एक्सेप्टेबल नहीं है बाय the way. और उसके बाद धीरे धीरे बढ़ने लगा, which was a good sign. बढ़ते बढ़ते जो है 2021-22 तक का जो Inflation रेट है जो किताब में दिया है, it was close to four percent, चार परसेंट का था। इस चीज को 2023 तक रिलेट करा जाए, ये जो आप डॉटेड लाइन देख रहे हैं ये चार परसेंट से ऊपर जाएगा, फिर रफली आके तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट पे स्टेबल हो जाएगा। तो इस तरीके से Inflation को मेजर किया गया है। भारत की स्थिति को देखते हुए जो आइडियल रेट ऑफ Inflation है, the ideal rate of inflation for India is four percent, जो है ये चार परसेंट है। मतलब चार परसेंट ऑफ जीडीपी यदि हमारा Inflation रहे, ये आइडियल है, ये अच्छा रेट ऑफ Inflation माना जाता है। पर जैसा कि आप जानते हैं कि कोई भी चीज एक आंकड़े पे स्थित नहीं रह सकती, it can not be fixed at one particular at one particular level. ऊपर नीचे तो जाएगा ही, डिमांड सप्लाई तो ऊपर नीचे होगी, क्योंकि इसमें बहुत सारे global factors, external factors, Russia Ukraine war और पेट्रोल के दाम जो है ये सब अफेक्ट करते हैं। तो उसमें जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो है दो परसेंट की, plus two percent minus two percent, यानी कि inflation can go as high as six percent and it can come as low as two percent. तो ये जो है ये सीलिंग है, अपर सीलिंग छह परसेंट है, लोअर सीलिंग दो परसेंट है। जब तक Inflation का रेट दो और छह फीसदी के बीच घूम रहा है या फ्लक्चुएट कर रहा है, तब तक यह माना जाता है कि एक कंट्री का Inflation कंट्रोल में है, it is under control. और जहां पे ये बैरियर्स ब्रीच होने वाले हो, वहां पर आप क्या सोचते हो? There you think कि अब Inflation को कंट्रोल करने का टाइम हो गया है। तो Inflation क्या है? What is inflation? जो एक ले पर्सन के भाषा में समझा जाता है, एक लेमन भाषा में, ये एक ले पर्सन के भाषा में यदि समझा जाए कि Inflation क्या है, when we talk about inflation, inflation is price rise, कि प्राइस जो है वो बढ़ रहा है, increase in prices. Increase in prices का मतलब यह है कि दाम किसी चीज के बढ़ रहे हैं।
किस चीज के दाम? हमारे लिए क्या चीज मैटर करती है भाई? हमारे लिए day to day items matter करते हैं। आप देखोगे दूध का रेट बढ़ गया है, ठीक है, आप देखोगे सब्जियों का रेट बढ़ गया है, आप देखोगे टूथपेस्ट का रेट बढ़ गया है, नॉर्मल क्रोसिन का, डोलो का रेट बढ़ गया है। ये सब चीजें मैटर करेंगी ना, all these things would matter to us. तो इस वजह से जब इंट्रोडक्शन देखा जाता है और हमें जो चीज मैटर करती है वो बहुत सिंपल है, rise in prices of goods and services, कि कुछ गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइसेस जो है वो बढ़ गए, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम महंगाई यानी कि Inflation बोलते हैं। ये आम इंसान के भाषा में डिफाइन किया जाता है। A matter of everyday's discussion about the price rise of the daily products, जैसे मैंने आपको बताया दूध। तो ये चीज है जिसकी वजह से inflation is just a price rise. एक कॉमन इंसान से आप चल रहे हैं, मार्केट में है, रोड पे है, थिएटर में है, घर पे है, ड्राइंग रूम डिस्कशन में है, वो बोलेगा भाई मेरे लिए तो सब्जी महंगी हो गई, मेरे लिए Inflation हो रहा है। अब कंट्री के लेवल पे, नीति आयोग के लेवल पे, थिंक टैंक के लेवल पे, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के लेवल पे, निर्मला ताई के लेवल पे Inflation नहीं हो रहा होगा, लेकिन एक आम इंसान के लेवल पे Inflation हो रहा है। इस वजह से Inflation जो है वो बहुत क्लोजली कनेक्टेड है राजनीति यानी कि पॉलिटिक्स से। महंगाई और राजनीति ये दोनों चीजें क्लोजली कनेक्टेड है। यहां तक कि बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ इस वजह से इलेक्शन हार जाती हैं क्योंकि Inflation बहुत ज्यादा है। The governments are thrown out of power in elections due to rise in daily use items. जो डेली यूज के आइटम्स हैं वहां से आप जो है आप इलेक्शन हार जाते हो। This is not the case in developed economies. Developed economies में भी Inflation होता है लेकिन उसका रेट कम है। वहां पे Inflation की वजह से सरकारों को उठा के फेंका नहीं जाता। In developed economies more aware and informed voters, वहां पे आप जैसे यूएस की इकोनॉमी है वहां पे महंगाई मुद्दा नहीं होता। आप देखिए वहां पे मुद्दा होता है गन लॉज, वहां पे मुद्दा होता है एजुकेशन, वहां पे मुद्दा होता है ओबामा केयर, हेल्थ केयर जो है वो यूएस के सिटीजन्स को पहले मिलनी चाहिए, बाहर के लोगों को बाद में मिलेगी। Carried away by the greater impact of higher or lower inflation in the elections. Higher inflation या लोअर Inflation है चुनाव चुनाव के दौरान, ये चीज वहां पे मुद्दा नहीं होता। तो आप कभी नहीं देखोगे कि डेमोक्रेट्स जो है वो रिपब्लिकन्स को Inflation की वजह से जो है Inflation की वजह से अक्यूज कर रहे हैं या खुद Inflation को कम करने को प्रॉमिस कर रहे हैं। हाँ, वो ये जरूर बोलेंगे कि अमेरिका फर्स्ट है, यूएस में बनाइए, पूरी दुनिया से बोलिए यूएस में इन्वेस्ट करें, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग, यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट, यहाँ पे स्किल होना चाहिए। But they certainly would not quote, वो ये चीज कोट नहीं करेंगे कि महंगाई की वजह से आप इलेक्शन हरवा दो, क्योंकि वहां का वोटर महंगाई की वजह से इन्फ्लुएंस नहीं होता है। ये चीज डेवलपिंग इकोनॉमीज में बहुत मैटर करती है, क्योंकि डेवलपिंग इकोनॉमीज में एक बहुत बड़ा तबका जो है वो मिडिल क्लास, मिडिल सेगमेंट को बिलोंग करता है। मिडिल सेगमेंट एक ऐसा सेगमेंट है जिसके लिए day to day necessities afford करना जरूरी है और उसकी इनकम पे सबसे ज्यादा फर्क पड़ता है। महंगाई का सबसे ज्यादा फर्क एक मिडिल क्लास इंसान को पड़ता है, गरीब इंसान से भी ज्यादा फर्क पड़ता है।
ये चीज हम आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। तो आइए Inflation की ऑफिशियल डेफिनेशन को समझते हैं। एक ले पर्सन की डेफिनेशन मैंने आपको बताई। So lay person's definition is rise और इंक्रीज इन प्राइसेस। प्राइसेस जो है वो इंक्रीज हो रहे हैं, राइज इन प्राइसेस, ये एक ले पर्सन की डेफिनेशन है। लेकिन जब हम एक प्रॉपर डेफिनेशन समझते हैं, when we understand in a proper sense a proper definition of inflation, what do we say? हम क्या कोट करते हैं? A general rise, a general rise in prices of goods and services. Goods and services में एक जनरल राइज देखा गया है प्राइसेस में over a period of time, यानी कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में। ऐसा नहीं है कि एक सीजन में प्राइस बढ़ा सब्जियों का या फलों का और फिर कम हो गया, that is not inflation. ऐसा नहीं है कि अभी बढ़ा, छह महीने बाद तेल का दाम कम हो गया, that is not inflation. जब तक ये over a period of time, साल, दो साल, तीन साल नहीं बढ़ेगा, तब तक आप इसे Inflation में काउंट नहीं करोगे। So this basically means that the rise in prices have to be sustained. Sustained मतलब एक कंटिन्यूड बेसिस पे जो है दाम बढ़ रहा है। जब कंटिन्यूड बेसिस पे दाम बढ़ता है तभी हम उसे Inflation की कैटेगरी में डालते हैं। तो इसको ऑफिशियली ऐसे ही डिफाइन किया गया है, चाहे ये एक यूनिवर्सल डेफिनेशन है, पूरी दुनिया के लिए ये डेफिनेशन सही है। A rise in general rise in prices, a sustained rise. Sustained का मतलब है continued rise in the general level of prices, persistent increase in the general level of prices, rising prices across the board is inflation. Across the board मतलब बहुत सारे गुड में प्राइसेस राइज, प्राइस राइज हो रहा है, परसिस्टेंट यानी कि कंटिन्यूड राइज हो रहा है और सस्टेन्ड इंक्रीज हो रहा है। ये सारी ही चीजें अमाउंट टू Inflation और ये सब जो है एकेडमिक डेफिनेशंस हैं जो कि आप लोग एग्जाम में लिखेंगे। These definitions are those that you would quote in the examination. तो जब कुछ ही चीजों का, कुछ ही कमोडिटीज का, कुछ ही पदार्थों का प्राइस जो है वो बढ़ता है, उसे हम Inflation की कैटेगरी में इकोनॉमी की टर्म्स में या नेशनल टर्म्स में इंक्लूड नहीं करते। तो few goods have gone up, it is not inflation. जब तक prices of most goods have not gone up, it is not inflation. इसलिए कहा जाता है कि प्राइसेस ऑफ ऑयल पे सारी चीजें डिपेंडेंट होती हैं। जब ऑयल का दाम बढ़ता है, तेल का दाम बढ़ता है, तो उस पर डिपेंडेंट मैक्सिमम चीजें होती हैं, वो भी महँगी हो जाती हैं। They have become usually expensive, और ये सच्चाई है, वो बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाती है, उनको कंट्रोल करना बहुत जरूरी होता है।
इस वजह से प्राइसेस ऑफ फ्यूल को कंट्रोल करना भारत सरकार के लिए अति जरूरी है, अत्यंत जरूरी है और उसी को कंट्रोल करने की कोशिश करी जाती है। हमारे देश में फ्यूल के प्राइसेस के बेसिस पे सरकारें पलट जाती हैं, फ्यूल के प्राइसेस के बेसिस पे पूरी राजनीति होती है, फ्यूल के प्राइसेस के बेसिस पे आप दूसरे को जो है अक्यूज करते हो और आप ये चीज अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो पर लेकर आते हो कि कैसे हम तेल के दाम को कम करेंगे। और दूसरी तरफ जब वही सरकार पावर में आती है तो वो सबसे ज्यादा टैक्सेस जो है वो फ्यूल पे लगाती है। फ्यूल जो है आप ध्यान रखिए किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए, चाहे एक्स पावर में हो, वाई पावर में हो, जेड पावर में हो, कोई भी पार्टी पावर में हो, fuel, petrol, oil, crude, these things are a cash cow. क्योंकि आपको पता है लोग तेल तो कंज्यूम करेंगे, तो आप तेल पे खूब टैक्सेस लगाते हो। सेंट्रल गवर्नमेंट पूरे टैक्स लगाती है और स्टेट गवर्नमेंट उससे ज्यादा टैक्स लगाती है, जिस वजह से फ्यूल के दाम हर स्टेट में अलग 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 होते हैं। आपने ये चीज नोटिस करी होगी। तो Inflation से जुड़ी दो टर्म्स और हैं जो ऑपोजिट ऑफ Inflation कही जा सकती है या एसोसिएटेड विद Inflation कही जा सकती है, वो है Disinflation और Deflation। ये दो बहुत कंफ्यूजिंग टर्म्स हैं, लेकिन बिल्कुल चिंता ना करें, जो चीज कंफ्यूजिंग होती है उसे हम यहां पे क्लैरिफाई करते हैं, राइट। तो जब मैं बात करता हूं राइज इन प्राइसेस, ध्यान से देखिए इसे, जब मैं राइज इन प्राइसेस की बात करता हूं, इंक्रीज इन प्राइसेस की बात करता हूं, that prices have increased, all right, तो increase in prices have resulted in inflation. इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम Inflation कहते हैं। दूसरी तरफ जब प्राइसेस राइज करते हैं और उसके बाद मान लीजिए फॉल कर गए और फिर से राइज करते हैं और उतने राइज नहीं करते जितने पहले करें, मान लीजिए 2018 का ग्राफ है और ये 2019 का ग्राफ है। 2018 में Inflation रेट जो है वो 15% रहा और 2019 में Inflation रेट जो है वो 5% रहा, ओनली 5%। दाम बढ़ा लेकिन उतना नहीं बढ़ा जितना पिछले साल बढ़ा था। इस चीज को कहा जाता है Disinflation. इसको ध्यान रखें, इस चीज को कहा जाता है Disinflation. Disinflation, Inflation है लेकिन Inflation का रेट उतना नहीं है जितना पहले था। Earlier it was 15% but now it is just 5%। इसको कहा जाता है Disinflation, मतलब inflation but at a slower rate, disinflation. And lastly when we talk about increase in prices, prices बढ़े, सेम एग्जांपल 2018 में, और उसके बाद प्राइसेस गिर गए, prices have fallen in 2019। तो पहले प्राइस बढ़ा 2018 में और उसके बाद प्राइस गिरा। तो प्राइस जो है मान लीजिए 10% Inflation देखा और 15% जो है वो फॉल देखा, इसको कहा जाता है deflation. This is termed as deflation.
Deflation का मतलब होता है नेगेटिव रेट ऑफ Inflation, जो कि fall in prices of goods and services की वजह से आता है। जब गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस फॉल करता है, नीचे आता है, नेगेटिव रेट ऑफ Inflation होता है। नेगेटिव रेट मतलब Inflation नहीं है, डिफ्लेशन है, मतलब चीजों का दाम गिर रहा है। यदि चीजों का दाम गिरता है तो हम उसे क्या कहते हैं? डिफ्लेशन। यदि चीजों का दाम इस तरीके से बढ़ता है, मतलब लिमिटेड बढ़ रहा है, उसको कहा जाता है disinflation. Whereas when the prices increase, that is obviously inflation. So these are two specific terms जो कि आपको समझनी है, क्योंकि इन दोनों टर्म्स को समझने से हमें इकोनॉमी पे इंपैक्ट समझ में आता है। आइए देखें, disinflation when price inflation slows down temporarily, मतलब Inflation है प्राइसेस पे लेकिन ये स्लो डाउन कर गया, कम रेट पे हो रहा है। This term is commonly used by the US Fed Reserve to basically indicate कि Inflation कम रेट पे हो रहा है, मतलब स्लोइंग Inflation है। इसका मतलब है that a slow down is impending. आने वाले टाइम में हमारी अर्थव्यवस्था स्लो डाउन से होते हुए गुजरेगी, ये चीज कहने वाली होती है। Unlike deflation, this is not harmful to the economy क्योंकि अभी भी Inflation है। और इस Inflation को किस तरीके से देखा जाता है इसको ध्यान रखिएगा। Listen to me carefully. Inflation होता है, जब Inflation होता है तो उसका इंपैक्ट ये है कि मार्केट में और ज्यादा स्पेंडिंग पावर है, परचेजिंग पावर है। परचेजिंग पावर है इसका मतलब लोग कमा रहे हैं, लोग कमा रहे हैं इसका मतलब लोगों के पास नौकरियां हैं, एम्प्लॉयमेंट है। एम्प्लॉयमेंट क्यों है? क्योंकि इंडस्ट्रियल ग्रोथ हो रही है। तो एक चीज दूसरे से कनेक्टेड है, which is why inflation is considered to be good for any economy. किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए Inflation को अच्छा माना जाता है, तो Inflation हर अर्थव्यवस्था में होना चाहिए। तो जब प्राइस बढ़ता है तो उससे इसका मतलब एम्प्लॉयमेंट भी है, मनी सप्लाई भी है, परचेजिंग पावर भी है, सैलरीज भी है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ भी है, ये सारी चीजें हैं। तो it is over a short period of time. यदि कोई प्रोडक्ट जो है वो पहले दो सौ रुपए का था पिछले साल और अब वो एक सौ अस्सी रुपए का हो गया है, या आप ये बोल सकते हैं पिछले साल वो बढ़ के दो सौ हुआ और उसके बाद जो है आप उसमें स्लो रेट ऑफ Inflation देखा गया। जब स्लो रेट ऑफ Inflation देखा गया तो आपने, आप ये कह सकते हो उसे कहा जाता है Disinflation. लेकिन अगर किसी चीज का दाम गिर गया तो उसे कहा जाता है deflation. Deflation is negative rate of inflation when the prices of goods and services decrease across the entire economy, increasing the purchasing power of customers. Deflation is not considered good as it invites the risks of slowdown and even recession in the country. भाई अगर चीजों का दाम गिर रहा है, इसका क्या मतलब है? अगर चीजों का दाम गिर रहा है इसका सिंपल सा मतलब यह है कि लोग डिमांड नहीं कर पा रहे हैं।
कब दाम गिरता है? आप जाइए, आप कब डिस्काउंट मांगते हैं? जब मान लीजिए सुबह के टाइम आप सब्जी खरीदने जाते हो, ठीक है, तो उस टाइम पे फ्रेश सब्जी होती है, महंगी मिलती है। वही सब्जी वाला रात को जब घर जा रहा होता है वो ये बोलता है कि आप आधे रेट में पूरा का पूरा ठेला खरीद लो। ऐसा होता है, आपने देखा होगा। इसे कहा जाता है स्लम्प सेल, इसे कहा जाता है लमसम बेसिस पे खरीद लीजिए। बीस रुपए किलो का आलू दस रुपए किलो में सारा आलू खरीद लीजिए और उसके बाद फ्रिज में रख दीजिए, क्योंकि ये जाके शायद फेंक जाएगा या हमें खुद कंज्यूम करना पड़ेगा। तो इसका मतलब यह है कि प्राइसेस हैव फॉलन। जब प्राइसेस जो है गिरते हैं, इसका मतलब कि आप, इसका मतलब मार्केट में डिमांड नहीं है, there is no demand in the market, कोई खरीद नहीं रहा है। अगर क्योंकि बिकना होता तो वो आलू सुबह ही बिक जाता, नहीं बिका इसलिए आपको आधे रेट पे बेचना पड़ रहा है। यही चीज है जो कि यहां पर आती है, which is coming over here. तो जब डिफ्लेशन की बात होती है, इसका मतलब यह है कि मार्केट में डिमांड नहीं है। जब मार्केट में डिमांड नहीं है तो आपको चीजें सस्ती उतारनी पड़ रही हैं। इसका मतलब परचेजिंग पावर कम है, मनी सप्लाई कम है, शायद एम्प्लॉयमेंट नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा है, तो ग्रोथ कहां से होगी? ग्रोथ ही नहीं हो रही इकोनॉमी में। तो डिफ्लेशन से हमेशा हर अर्थव्यवस्था बचना चाहती है। Inflation, बहुत ज्यादा Inflation से बचना चाहती है और डिफ्लेशन से बचना चाहती है। Consumers benefit from deflation on the surface because they can buy more goods and services over time with the same nominal income. तो कंज्यूमर्स को डिफ्लेशन से बेनिफिट होता है, परचेजिंग पावर बढ़ती है। जो चीज दो सौ रुपए में मिल रही थी वो चीज सौ रुपए में मिल रही है। सिंपल सी बात है, दो सौ रुपए की चीज थी अब सौ रुपए की है, तो आपकी परचेजिंग पावर डबल हो गई। Deflation is usually associated with high unemployment, बेरोजगारी ज्यादा है, low levels of production of products and services, products and services का प्रोडक्शन जो है वो कम है। ये सारी चीजें इसके साथ एसोसिएटेड हैं। All these things are associated with this. So in practice the same term inflation is used by experts to show price rise, inflation भी होता है as well as price fall, जब प्राइसेस गिरते हैं, when the prices come down. Yes, तो Inflation को किस तरीके से मेजर करा जाता है? Prominently there are three measures, popularly there are two measures. तो प्रोमिनेंटली जो तीन मेजर्स हैं वो शुरू होते हैं producer price index, followed by wholesale price index and then consumer price index. Producer, wholesaler, consumer in that order. But popularly, what you would see in newspapers and in the news is wholesale price index and consumer price index, WPI and CPI respectively. So the rate of inflation is measured on the basis of price indices which are of two kinds. अब प्राइस इंडेक्स, प्राइस इंडेक्स जो है वो कैलकुलेट होता है एक बास्केट ऑफ गुड्स पे। बॉस, एक चीज महंगी होने पे Inflation नहीं होता। एक बास्केट ऑफ गुड्स में यदि आयरन ओर और कोयला महंगा हो रहा है, गैस महंगी हो रही है, तो उस पे मासेस पे फर्क पड़ता है।
Measure the average level of prices which does not show the exact price rise or fall of single good. Single good के बेसिस पे कभी Inflation नहीं आता है, इस चीज को याद रखिएगा। तो जब हम इसे एनालाइज करते हैं तो ये मेजर्स स्पेसिफिकली आते हैं जो कि हम इन डिटेल समझेंगे आने वाले लेक्चर्स में। उससे पहले एक बेसिक लेवल पे Inflation को किस तरीके से कैलकुलेट करा जाता है। अगर आपको बेसिक लेवल पे मैं बताऊं कि एक गुड पहले सौ रुपए का था और अब उस गुड का प्राइस डेढ़ सौ हो गया है, it has increased to 150, so obviously there is 50% inflation. Inflation जो है वो 50% का है। लेकिन आप कैलकुलेट कैसे करोगे? What is the formula? Formula is B minus A divided by A into 100. B minus A divided by A into 100 यानी कि डेढ़ सौ डिवाइडेड बाय डेढ़ सौ माइनस सौ, 150 minus 100 divided by 100 into 100. तो ये 100 परसेंटेज का है, ये 100 प्रीवियस पुराने प्राइस का है। तो इसकी वजह से आपके पास जो Inflation का रेट आता है दैट इज 50%। तो यहां पे एक दूसरा एग्जांपल है पेट्रोल के प्राइसेस का 2022 में। 2010 the prices for petrol were 70 rupees a litre and 2022 petrol prices were 100 rupees a litre. तो 100 minus 70 divided by 70 into 100, which is 30 divided by 70 into 100, roughly 42.85% is the rate of inflation. ये रेट ऑफ Inflation है, ये महंगाई है, ये रेट ऑफ Inflation है जो कि यहां पर आता है। इसको हम लोग rise in prices of goods and services कहते हैं। So I hope guys you have understood what we have discussed at a very basic level, और हम इसके बाद जो है यहां से एडवांस स्टेज पे जाएंगे और चीजें डिस्कस करेंगे। ये जो पीडीएफ्स हैं ये पाई जाएंगी मेरे टेलीग्राम हैंडल पर आयुष सांघीज IAS अकेडमी। और अगर आप कोर्सेज को study IQ IAS पे सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो मेरा कोड यूज करें सांघी लाइफ। सांघी लाइफ से आप मैक्सिमम डिस्काउंट पा पाएंगे मेरे कोर्सेज पे और कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज पे, जिसमें ये सारे फीचर्स हैं at the most affordable price which is only 19,000 rupees. तो कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स और GS foundation batch for 2024 and 2025, use my code and get maximum discounts. All right guys, thank you so much. Bye everyone, take care and all the best.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।